हाय iPhone यूज़र्स, इस video में आपका बहुत ही ज़्यादा स्वागत है। आज की video में ना मैं करूँगा iOS 18.0.1 का रिव्यू कि इस अपडेट में आपको क्या चीज़ें नहीं देखने को मिल रही हैं। सो, जैसे कि गाइज़ आप देख लो कि ये मेरा iPhone 13 सीरीज़ का फ़ोन है और इसको मैंने iOS 18.0.1 के ऊपर अपडेट कर लिया है। सो, दोस्तों स्पेशल मैं आपको बता दूं, इस फ़ोन में ऐसा कुछ भी इस अपडेट में स्पेशली नया नहीं आया है जो आपको पुराने अपडेट में 18.0 में देखने को नहीं मिला। वही सेम टू सेम सारे के सारे स्पेशल फीचर्स, बढ़िया बढ़िया जो ट्रिक्स जो मैंने आपको बताई हैं वीडियोस में, वो सारे की सारी अवेलेबल हैं। कुछ भी ऐसा स्पेशल नहीं आया है। सो मैं आपको क्लियर कर दूं, Battery हेल्थ मेरे फ़ोन की सेम रही है, Battery हेल्थ में कोई चेंजेस नहीं है। अगर आप सोच रहे हो अपडेट को इंस्टॉल करने की, Battery हेल्थ में कोई डिफरेंस नहीं है। एक छोटा सा बग फिक्सेस का ये अपडेट था। इस अपडेट में आपको ना, ये अपडेट आपको iPhone XR, XS, XS Max और iPhone twelve, eleven, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen series में ये सारे के सारे फ़ोन्स में ये अपडेट देखने को मिलेगा। और हाईलाइट कर दूं, ये अपडेट किन फ़ोन्स के लिए स्पेशली एप्पल ने इंट्रोड्यूस किया है, वो है iPhone 16 सीरीज़। iPhone 16 सीरीज़ में ना अब एप्पल के फ़ोन्स में I believe I would say कि कैमरा में, सेकेंडली वीडियो रिकॉर्डिंग के समय, या फिर जो स्पेशल वीडियो की रिकॉर्डिंग थी उसमें फ़ोन जो है ना वो स्टक हो जाता था, हैंग हो जाता था, वो अभी फिक्स किया है। सो इस अपडेट में एप्पल ने स्पेशली उन डिवाइसेस को फिक्स किया है जो नए हैं 16 सीरीज़ में। सो आपके फ़ोन में कुछ भी स्पेशल नहीं आया है। और अगर आप सोच रहे हो कि इस अपडेट में बहुत तगड़े वाले फीचर्स आएंगे, सो नहीं, तगड़े फीचर्स जो है ना वो 18.1 में है, ना कि 18.0.1 में है। सो 18.1 की वेट करो ऑफिशियली रिलीज़ होने की, तो आपको कॉल रिकॉर्डिंग का भी फीचर देखने को मिलेगा। सो ये video कैसी लगी, do let me know in the comment section. Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you, bye bye.